जीला लातेहर के परखंड बालूमत पंचय धाधू ग्राम धाधू टोला खरखिया में अंगनबाड़ी भवन है पानी की समस्या है बच्चों की संख्या 40 है वहां का चपकल डेड़ सार से खराब है जिसके कारण सहिया को खाना बनाने में परिशानी होनी है पानी बहुत दूर से लाते हैं खिचडी बनाती हूं बच्चे को खिलाती हूं और पानी तो बहुत समस्या है उसमें तो बहुत दूर सुलाते हैं नाला कार करके जाना पड़ता है और नाला कार करके आते हैं कैस्वों पूराते हैं बचा लग literal हमलों कागम आन बाडे में तो कम से कम बच्चा पचास तक पहुच जाते हैं इसलिक ल तुपते हो में पानि बरस्याогत्य उपराण़ा तो भींते भींते जाथे आपानी लगने उसके डाट कैस्वहाश मतीतर बनाते हैं और बरतन भी धोने के लिए पानी यहां नहीं है भीरे नहर के पानी आता है तो दूरे जाते हैं और नहर में ही धोते हैं पानी रहता है तो और डेम भी सोख जाता है तो नहर में भी पानी नहीं रहता है फिर कुवांस ही जाके लाते हैं और उसी से बरतन सर्थ होते हैं सर्वनियालाइक के आदेश के अनुशर छावार्स बच्चे के कम उम्र के हर बच्चों को अंगान बाड़ी की सारी सुविधाएं मिलनी चाहिए इस समसिया को मुख्या के पास मुख्यत तोर पर आउगत किया गया लेकिन आउसासल ही रहा आप सबी वीडियो दखने वालों से अनुरोध है की बालूमात परखांड के सीडिप्यो रिना कुमारी उसका संपर्क नमबर सतर सतर पाइटालीस उनहातर एक तालीस पर फोन करके इस पर इस समसिया से आउगत कराएं ताकि चपकल मरमती जल्द से जल्द किया जाए मैं सुम्रेन मींज इंडिया अनहट के लिए है जल्द से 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 जल